तो आम आपको बता दे प्रधार मंत्री मोधी अब चुन लिए गए हैं अंडिये संसद्य दल के नेता और इस वक्त आप देख रहें सयोगी दल टीडीपी के चंदरबाबु नाइडु उनका स्वागत सतकार और शौल देकर और शौल उडाकर उनका स्वागत सयों की दल टेडीपी चंद्रबाबु नाइडू नितिश कुमार ये सब NDA के सयोगी दल है और खास तोर पर आज अगर प्रधार मंतरी के भाशन की बात की जाए उन्होंने पूरे पास साल के जो विकास का एजंडा है उनका और किस तरह से जो NDA है उसे लेका चलेगी उसका एक पूरा खाखा खीचा है और उन्होंने कहा कि हमने जो संकल्प लिया है उस संकल्प को हम आगे बढ़ाएंगे जितने सयोगी दल है अब एक एक कर संबान और सतकार करते हुए प्रधार मंतरी नरेंद्र मोदी का दिखाई दे रहे हैं तीसरी बाद हैट्रिक लगाने जा रहे हैं प देकर पूल देकर उनका अभिवादन स्विकार कर रहे हैं प्रधार मंतरी जितने नए सांसद हैं पुराने सांसद हैं कुछ तो बहुत कई टर्म से सांसद रहे हैं कुछ एकदम नए सांसद हैं और उन्हें कहा कि सब को साथ लेकर चलने की जरूरत है एंडिये गटबंधन दलोक के साथ इस पूरे 5 साल काम करेगा और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जनता ने NDA पर भरोसा जताया क्योंकि उनका भरोसा NDA ही है देखे योगी आदित नात के पीट पर उन्होंने थपके दी है और उत्तर प्रदेश में बहुत अच्छा प्रदर्शन बीजेपी का नहीं रहा है लेकिन ये बीजेपी है NDA है सबको साथ चलने की बात लेकर करती है मन्थन जरूर होगा कि आखिर कहां कमी रह गई लेकिन 5 साल के विकास का खाका यहां से प्रदार मंतरी ने खीचा है उन्होंने कहा है सम्मिल कर काम करेंगे हमने हमेशा से भारत माता को सरवच्च् कि देखिए ये भारतिये हैं और भारतियों से मिलना चाहेगा तो इस तरह की संकल्पना के साथ उन्होंने आज अपनी बात रखी है सहयोगी दलो को साथ लेकर चलने की बात रखी है और बाकि अगर सहयोगी दलो की बात की जाए तो उन्होंने भी प्रदान मंतरी और NDA पर दे रहे हैं और ये बड़ी कह सकते हैं तेहाजिक मुव्मेंट है तीसरी बार प्रधार मंत्री पत की शपत लेंगे नरेंद्र मोधी और आज जो एंडिये संसद्य दल में उनको नेता चुल लिया गया सर्वसंबती के साथ तीसरी बार हेट्रिक लगाने जा रहे हैं और प्र बढ़ जाती है महिलाओं की बात की विकास की बात की और आगे आने वाले दनों में किस तरह के कामकाज इस सरकार की तरफ से होंगे उसका भी एक पूरा खाका तयार किया गया खीचा गया है प्रिधार मंत्री की तरफ से साथ ही उन्होंने कहा कि किसी तरह की कोई मनमानी नह कीजे जो चीजे हैं जो बाते हैं वो समय समय पर सामने भी आती रहेंगी और उन्होंने कहा कि खास दोर पर महिलाओं की उन्होंने बात की सबका साथ सबका विकास की बात हमेशा से करती रही है प्रधार मंत्री ने कहा कि भरोसा अगर जनता ने जताया है तो हम भी उस भरोसे पर खरा उत्रेंगे तो आज एंडिये संसद्र दल के नेता प्रधार मंतरी चुल लिये गाएं हैं सभी जितने सहयोगी पार्टी थे उन्होंने भी अपना विश्वास जताया उन्होंने कहा कि हम साथ लेकर काम करेंगे साथ लेकर चलेंगे पूरे पास साल तक सरकार चलेगी और देश के हित में जो फैसला होगा उस पे हमारा सहयोग होगा तो एक एक कर जितने नए पुराने सांसद बने हैं वो सभी सांसद इस वक्त प्रधार मंतरी से मिल रहे हैं उन्हें फूल दे रहे हैं और एक तरह से कह लिजे कि ये एक तस्वीर सामने आई ज इसको आगे ले जाने की बात किया है विपक्ष पर भी उन्होंने हमला बोला उन्होंने कहा कि जीत को लेका जिस तरह से उन्होंने एक प्रोपगेंडा खड़ा किया है वो कहीं न कहीं अपने जो कारे करता है उनका मुराल बूस्ट करने की कोशिश है हलाकि जीत हमारी हुई ह हम एक बड़े दल के रूप में उभर कर आए हैं जनता ने हम पर विश्वास किया है लेकिन बाहर जो बाते हो रही है और खास तोर पर विपक्षुजू सारी बाते कर रहा है उसको जनता ने शुकार नहीं किया है तो 9 जून को मोधी सरकार का शपत गरहन होगा इस वक की बड संसधियर डल की बैठक में बोले हैं नितिश कुमार नौ तारीकों अपना आज प्रसाओं पेश करेगा राश्टपती के सामी प्रस्ताओं रखा जाएगा और फिर राश्टपती उन्हें ने जा रहा है कि 9 तारीकों कि को हमने सुना जब उन्होंने अपना भाशर दिया औ और जब प्रदार मंत्री के नाम को अनुमोधित करने के लिए वो खड़े हुए थे उन्होंने कहा कि मैंने तो कहा था कि कली आप अपना शपत ले लीजे जितनी जल्दी हो सके नेकिन प्रधान मंत्री ने ये कहा कि नहीं वो नौ तारीक यानि कि रविवार को श्रफत ग्रह पुष्टी कर दी है। सारी कोई सपस लेंगे और इस वक्त में एक तस्वीर आपको दिखाना जाएगा उसको लेकर के समर्षक जो है वो काफिश साहित है। से लगातार जो है यहाँ पर ढूल और नगाडे जो है वो बजया जारे समर्थकों में उस्ता है। और जिस तरह से हमने देखा कि जब इंडिय की बैठक हो रही थी वहाँ पर न सिर्थ नितीश कुमार बलकि इंडिय के अन्य घटक करें। जितन रामाजी के बारे में बात करें। या फिर एकनार शिंदे के बारे में बात करें। जो पहरास के मुख मंत्री है। सभी लोगों ने प्धार मंत्री ने के नाम का अन्मोदत किया। और उसके बाद सर्व्भमती जो उने निजा चुल लिया गया है। और यहां पर लोग है कारकरता है। अलां कि यह जो छित्र भों प्धित्च्ट शित्त है। यहां पर कम लोग हैं को आसे लेकिन फिर भी जो कारकरता हैं। एक उटमें काकर उस्षा है। और यहां पर ठीक पीशे मैं आपर मेरे क्याना प्रज़न सुनु मंदर कुखोंगा, वो दिखाएंगे ठीक में संसद बॉन मंदर है, और संसद के इती गेटे पे जो बसंसद है, वो अंदर जाते हैं, और उसके बात, यैसे ही प्धानमंतरी के नाम का अनुमोजन हो गया, का कारकर्टाओं में काफी उसका है, लगातार डोल लांग नगाडे बजा रहे, एक और बड़ी बात यहां पर मैं आपको बसाना जाओंगा, कि जब हमारे पीशे में के कारकर्टाओं ते बात हो रही थी, निताओं के बात हो कि उन्होंने साफ़कों से कहा कि जिसरे का सजने कारकर्टाओं में उसका है, जो है वो करने कि उन्होंने कोशिक कि दे बिलकुल और विनीत उत्सा हो भी क्यों ना, प्रधान मंत्री तीसरी बार शपत लेने जा रहे हैं, और अब NDA के संसद्य देल में उनको नेता चुन लिया गया है, यानि मोहर लग गई है, नौ तारिक की बात भी सामने आ गई है कि प्रधान मंत्री शपत लेने वाले हैं, इसलिए गाजे बाजे के साथ इस बात को सेलिबरेट किया जा रहा है, लेकिन अगर प्रधान मंत्री की बात और भाशन को आज सुने हम विनीत, तो उन्होंने पूरे पास साल का एक खाका कीच कर रख कि वो क्या करने वाले हैं, क्या आगे का उनका विजन होगा? इसलिए का जो कारकाल है, उसमें विजास की बायार है, वो बहेंगे. एक बड़ी पास यहांपर मैं आप बसाना चाहोगा, कि जपनी सुनी के कारकारताओं को भी संबोजित कर रहे थे प्रहान मंत्री नरेज मत्री चीत के बाद, उसमें वक्त भी उनका साफ साथ काना था, कि फिलास के जो काम किछले दच स्वाइन लागतातार जल रहे थे, वो आगे बढ़ाते रहे हैं. करपतन के प्रतिक जो बद्रस्टाचार के इस विलाव को जाना के दरेश वोगी चला रहे और इसका को आगे पढ़ाए जागा एक बड़ी बात यहापर मैं आपके पताना कि होगा है कि जाना के दरेश को जाना है प्रधार मंत्री के अंडिये के संसदे दल के नेता चुनने के बाद और अंदर भी अब किस तरह से एक एक जो संसद है वो प्रधार मंत्री से मिल रहे हैं उनको फूल दे रहे हैं बधाई दे रहे हैं वो तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं चलिए वो तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे लेकिन ये तस्वीर आप देख रहे हैं सेंटरल हॉल की तस्वीर है प्रधार मंत्री को नेता चुनलिया गया है इसके बाद बधाईयों का दौर शुरू हो गया है जो वहाँ पर सांसत पहुचे हैं नए पुराने सभी पूल देकर उनको बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं दरा वो तस्वीर भी देख लेते हैं जब नितीश कुमार ने प्रधार मंत्री के पैर चुए लेकिन विपक्ष एवियम को गाली देता था इस बात का जिक्र भी आख प्रधार मंत्री ने किया है विपक्ष के मुँपर ताला लगाया 4 जून से एवियम ठीक हो गया फिर 2029 में एवियम पर सवाल उठाए जाएंगे लेकिन इन पास सालों में कुछ भी नहीं होगा एवियम को लेकर विपक्ष किसी तरह की बात नहीं करेगा सुनिये प्रधार मंत्री ने क्या कहा तो मैंने किसी को पूछा यार ये तो ठीक है आखड़े माखड़े तो मुझे ये बताओ कि इवियम जिंदा है कि मर गया क्योंकि ये लोग ताय करके बैठे के भारत के लोकतंत्रों लोकतंत्र की प्रक्रियाते प्रती विश्वासी लोगों का उट जाए और लगा तार इवियम को गालिज देना और मुझे तो लगता था कि साइदी इस बार वो इवियम की अर्थी निक्या जुलूस नेका लेंगे लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए इवियम ने उनको चुप कर दिया ये ताकत है भारत के लोग तंत्र की ये ताकत है भारत की निस्पत्ता की ये भारत है भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की चुनावायों की और मैं मानता हूं कि ये आशा करता हूं कि पांच साल तो अब इवियम साइद मुझे नहीं सुनाई देगा लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से जाएद EVM को ले करके नाजनी की चुरुआ करेंगे क्योंकि इनके सुत्रे की सब्बाव नहीं बहुत कावब है मेरे लिए जन्मा सिर्फ और सरफ One Life One Mission और वो है मेरी भारत माता यह मिशन है 140 करोर देश वाश्यों के सपनों को पूरा करने के लिए खब जाना यह मिशन है 140 करोर देश वाश्यों को हजार साल की मुसिबतों से जो गुजरी कुई पीडी दर पीडी है उसे मुक्ति दिला करके सम्मान के साथ विश्व में मेरा हर देश वाशी दुनिया उसे देखे तो उसका मन कर जाए काश यह हिंदुस्तान का है अरे नेजर मिल जाए तो अच्छा होगा यह मैं सिर्थी पाइदा करना है और चर्चा के लिए हमारे सहयोगी विनीत कुमार मारे साथ लगाता जुड़े हैं विनीत आज EVM को लेकार अभी तक जो सोशल मीडिया पर देखा सोना जा रहा था भाजपा की तरफ से वो प्रधान वंतरी मोदी ने सेंट्रल हॉल में कहा और कहा कि आकड़े तो सब ठीक हैं लेकिन चलिए इस बात का संतोश है कि EVM सही है यही भावार्त उनके कहने का लगाता है जो खत्रे में बात करते रहे हैं लेकिन जिस तरह से इविए का वह इस पर पर नहीं कर रहे हैं वो रहे हैं वो जाए नहीं कर रहे हैं कर रहे हो खोग शजए नहीं कर रहे हैं सुरह के भश्याइट फृण कर लेकिन पर बार्टिया कर रहे हैं चिर्चिए नहीं के बात कर रहे है história लेकिन उत्के बाद प्रशी पार्टिया जो है जुआओं में पर लगातार हो तुछा नहीं कर रही है और किसी को पुद्धार्मतिन नरेंदर भूदी ने का साफ तौर पर वे फिपी है या पिर इंडिये के लोग है उन्हों ने साफ तौर से कहा कि पार्टिया है वो कहीं न लेकिन एक और बड़ी बास कि आपना आपका में आपको बताना चाहूंगा जाहां जाहां मतीर जले दुबोदी ने अपने भाशन में या भी साफ तौर पर विश्वाफ है और तीज साल से वे जो है वो इंडिये का गटबंदन जो है वो लगाता है जाहे वो सक्ता में हो ह तो एक साथ मजबूत रहा है एक और बड़ी बात यहां पर आपको दिखाना चाहूंगा कि यहां पर जो है जो है कारणा है तो आपको दिखाना हो गई है उस पर घुल नगाड़ों के साथ जो है जश्व मना रहे हैं सासे साथ मैं आपको बताना चाहूंगा बिल्कुल बिल्कुल और हम दिखाना चाहूंगा कि यहां पर घुल नगाड़ों के साथ मैं आपको दिखाना चाहूंगा बिल्कुल बिल्कुल और हम देख रहे हैं किस तरीके से देश भर से जश्न की तस्वीरे आ रहे हैं सर्व सम्मती से एंडिये के नेता चुनले गए हैं नरेंदर मोदी और राजनात सिंग ने प्रस्ताव रखा सभी ने एकमत सहमती दी और उसके बाद मन से आके सभी घटक दलग के प्रमुकों ने अपनी सेमती जताई भाशन दिया और खबर इस बीच है कि एंडिये आज ही पेश करेगा सरकार बनाने का दावा विनीत कुमार इस पर अपडेट हमें देंगे विनीत अब यहां से आगे क्या प्रक्रिया रहेगी आज ही सरकार बनाने का दावा पे करें हमारी जो सुपर बने बता रहे हैं उत्का दख़क मत्रव आज लोगों का प्रिचिती मंडल है वो बचाएगा राश्मती के साथ मुरा कात करेंगा जैसा कि हमने देखा जो दिता थे उन्दी पर उन्दी का दाविदार है वो शुपिया था और आब इस आप शारी के करेंगे अपर भी के बा शुपिया, ब्चाएग आपके मंडल पताया जाना है, इस मतल हैं तुम रहे हैं इसमें की समाव देता हैं वो बहुत भी आहिए हैं कि हमाण जाहिए और राश्मती के से घररवा बाहिऑ सब्सक्राण के जा रावा बाव